शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें किसी ने कुस्से में थाने फोन कर दिया पुलीस आ गई है उसके यहाँ पर उसे पकड़ने के लिए बगवान किसकी इजाज़त से तुम दोनों इतनी रात को सेर्श अपाटे पे निकले थे रात को बढ़ों कर दो अपाटे आप पूछ रहे हैं तुमने भी अपनी बेहन की इती की तरह हरकते शुरू कर दी है अदे मम्मी अरे तर्मीजा जी इतनी रात को पच्चों को चिना रही हैं अरे अरे अपनी प्यारी बहु जे पूछे ना इनको रात में आई सीम खाने का मन किया तो हमारे बेटे को लेके निकल पढ़ें अरे इस घर में बड़ो का तो लिहाज है नहीं कि उनकी इजाज़त ली जाए अरे तरे पार्टी घर की नई बहुओं के नए लक्षण एक तो निकली गई है अब दूसरी भी निकलने के सिरात में है बस ममी आपको कुछ नहीं बता है कुछ भी बोल रही है अब शद्दा को वो आगे आपसे डरी हुई है मैं ही जित कर रहा था बाहर जाने की भगवान मतलब आप पतनी के प्यार में तुम हमसे इंपो लडाओगे अरे ममी आप कही की बात कही ही ले जाती हो यार अरे बस करो आप कुछ आप भी ना बेटा ममी गलत नहीं है इतनी रात को बेगैर बताए बहार निकलना सुरक्षत नहीं है बेटा और जब तुम दोनों गए थे ना तुम्हें पता भी नहीं क्या हुआ मॉरून के घर पुलीस आगी लेकिन क्यों तेज म्यूजिक बजाने के चक्कर में पड़ोसी ने पुला लिया क्या हाँ वरून जी को खुल से नहीं ले नहीं गई बाइसा अब सभी टाइम पर पहुच गया और समाल लिया बढ़ इसलिए तुम्हारे मम्मी को थोड़ी चि पापजी हमें माफ कर दीजे आज के बाद हम ऐसा नहीं करेंगे समझे कि ये पहली और आखरी बार था बिटा नराज होनी के तुब बात ही नहीं है गुमना फिरना तो अच्छी बात है और तुम दोनों इस उमर में नहीं गुमोगे तो खब गुमोगे लेकिन विटा अंधेरे के बाद खड़ा बता के जाय करो तो ठीक रहता है और हाँ अगली बार आइस क्रीम खाने जाओ तो हमारे ले भी ले आना ठीक है तरमा जिसी हाँ बिलकुल ठीक है बड़ा हमारे बेटी को ले जाएंगे आइस्ट्रीम खिला वो भी हमें बिना उप बता रहे कुछ कहापन नहीं कुछ नहीं कह रहे है और हम यहीं पहरेदारी करते रहें तो रात में सोईंगे गब और सुबह में सब काम कॉन अच्छा और आपी चलिये आपको दुकान नहीं जाना है कल और तुम दोनों यही खड़े रहोगे कि अब और तुछ करना है आईसीम खालिये ना आप चुप-चुप सो जाओ चलो कॉरुम बेटा, आगे यहाँ, अन्दे चीविए. पाबा, प्लिर्ट, अबसे तुम दोनों के लिए इस खाल के तर्वासे बन! क्या हुआ, क्या सोच रहे हैं? अभी, आपने अपनी कसम देके मुझे यह बुला तो लिया है, लेकिन अगर पापा को पताया सरी है, वो आप पी भी बड़क जाएंगी. अपने बेटे को अपने घर पे बुलाने के लिए हमें किसी का डर नहीं, और वैसे भी आपके पापा बाहर गये हैं, इसलिए तो नुमसे रहा नहीं कहें. अभी, आपा के पीट पीछे हैं सब मुझ से तो वह वैसे नाराज हैं. अगर मेरी विजल से आपको गई परिशानी होगी नहीं, तो मैं फुद को माफ नहीं कर भाऊंगा. इटाब, वह पिता है आपकी, बस नाराज हैं आपसे, और यही उनका प्यार दिखाने का तरीका है. अब यह से मत सोची आप, बस चलिए खाना थंडा हो रहा है. आई, आई, यही देखिए, सब कुछ हमने आपकी पसंद का बनाया है. बैठी. थोड़े ही दिनों में कितने कमजोर हो गया आप. क्या खाना नहीं मिलता है ना आपको? आप दीजे. पर आप भी तो खाओ. आप में खा देंगे, आप खाईए. आज अच्छे से खाना खाना, ठीक है? भावी, फिरगेट तो पल में रंग बदलता है, लेकिन आपकी कमाओ बहुश्रत था. इतनी जल्दी रंग बदलने लगी थी, इसकी उमेड नहीं थी आमें. मतलब पहले तो आवाज नहीं निकलती थी आपसे बिना पूछे. और अब देखिए, रात में पती के साथ सेड स पाटे पर निकल जाती है. अब है भी आपके खिलाख अवाज उठाने लगा है. वैसे आंटी जी, अब ना आपकी बहुश्रद्धा आपके बस में रही नहीं है. देखी ना कैसे सुबह सुबह अपने माईके जाने के फिराक में है. अरे, सौन्या! सब तब कितनी में कोशिश कर ले चिपते-चिपाते माईके जाने की. तुम हमारी तनु भावी को नहीं जानती. उसे 10-15 काम ऐसे दे देंगे जुसे बिना किये मुझा ही नहीं सकती. है ना तनु भावी? अरे, सौन्या, तुम्हे काम करो. तुम जल्दी जाओ, और जो लेफ्ट में ड्रॉर है, उसके नीचे कागज और कलम है. जल्दी से लेके आप. ठीक. अरे, भावी, आप तो कुछ कहाई नहीं रहे, ये लीजे. अरे, नहीं, नहीं, ले आई तुम. फटाफट लिखो. पहला काम लिखो. नीम्बू का अचाड डालना. हाँ, अब लिखो दूसरा काम. घर में जितने भी जेवर हैं, उन साब को चमकाना. अब तीसरा काम हाँ, हमारी दवाईयां लाना. और चौथा काम. हाँ, घर में जितने भी कपड़े धुले हैं, उन सब को इस्त्री कर. लिख लिया तुमने? चलो, ये परचाब हमको तो, और हम ये श्रद्धा को दे क्याते हैं. अरे लाओ! अरे अंटी जी, आप क्यों इतनी तकलीफ कर रही हैं? आप ना अराम से बैठके नाश्ता कीजिए. श्रद्धा को तो हम समझा ही देंगे. ये भी ठीक है, तुम भी कुछ काम तरही लो. चलो जाओ, देख या उसे. पटाफट जाओ. पाबाबी, ये हुई ना असली सास्वाइबाबी. हुँ, हाई. बहुत लीजिए. बश्ममी, बहुत जाद हो जाएगा. अरे, कहां आपे कुछ काया ही ने? बहुत जाएगा. चलो. पस. तोड़ी खीर और ले लीजिए. अजि नहीं, बम्मी, बस. पेट भटजाएगा मेरा. बम्मी, सच में, आपके हाथ के खाने को मैने बहुत मिस किया. वरुन जी. वरुन जी. वरुन जी. वरुन. वरुन जी. वरुन. वरुन जी. वरुन जी. वरुन जी. आपको यहाँ आकर अपनी मम्मी के साथ बैटके अराम से खाना खाना है. वरुन जी. वरुन जी. आप अपसे ना यह घर नहीं चूटता. और इनके सामने आपको हमारा दर्भ नहीं दिखता. किरती प्लीज आज कोई तमाशा मत करना आपको थोड़ी सी भी शरम नहीं आती है कोई अहसान नहीं किया आपके बेटे ने जो कर रहे है न अपनी मर्जी से कर रहे है और इतनी कुर्मानी दे रहे न ये तो हमने भी अपने सबनों का घला गोटा ही ये शादी करके और उपर से आपके रोज रोज ते ताने जो बेटा बेटा करना था ना तो पल्लू से बांद के रखती शादी क्यों कर आई नेनाची क्या हाल है आपका? हाल बेहाल हुए पड़े है येश्वी जी समझाईए अपनी बेटी को एक दिन ऐसा नहीं कुद्रा जब इनों ने हमें चैन से चीन दिया अपनी हमारी मम्मी को फोन कैसे लगा दिया केटी ये किस तरह से बात कर लियो तुम अभी क्या भी माफी मांगो उनसे हर बड तुमारी जिद नहीं चल सकती माफी मांगो आप तो यही चाती थी ना मम्मी कि दोनों बेटियों की शादी हो जाए और आपकी जान चूटे एक बार भी नहीं सोता कि हम भे क्या बीटती है किरती प्लीज मस करो बहुत होगी किरती तुम जितना मर्जी अपना दुख्रा रोलो पर तुम्हारी सचाई नहीं छुप सकती हम अची तरह जानते हैं वहां किस पर क्या भीत रही होगी वाँ ठीक है आज आपने भी हमें सब के सामने बेज़त करी दिया हम जो है मम्मी वो है पर दीदों तो बुरी नहीं है ना दीदों तो बहुत अच्छी है फिर ये लोग उन्हें क्यों अक्रानी पना के रखते किरती लिए क्या बोल तुम हमने तो आपको सब कुछ बताया और आपने अपनी कुछ भी नहीं किया इवा डॉक्टर को कॉल करके अपॉइन्मेंट ले लेती तही किसने कुला छोड़ दिया क्या प्रश्ची करें अपने के आपको अपन्हें इवा प्रुम झाल इवा प्रुम जी जी सेल, हाँ हाँ, आम लोग अस मम्मी को लेके हॉस्पिटल पहुची रहे है, श्रदा, तुम कहा चाहरी हो भई, हाँ, मम्मी जी मैंने आपको बताया था ना, मम्मी की तब्या ठीक नहीं है, तो उनको हॉस्पिटल लेके जा रही है, वैसे आप चंता मत कीजे, मैंने कर दिया है, हाँ तो तुमने काम तो कर दिया है, ना सब, ठीक है, मम्मी, मुझे कॉलिज के लिए देर हो रही है, मैंने आप से आप से आथा था ना, कि मुझे ये वाले कपड़े पहनने है, लेकिन देखो, अभी तक प्रैसी नहीं हुआ है, कैसे जाओंगी मैं कॉलिज, तुमने कपड़े इस्ट्री नहीं किये, तुम नहीं मम्मी जी, और वो जेवर जो हमने चमकाने का था, उसका क्या, मतलब मीमु का अचार भी नहीं डाला, मम्मु जी, इन सब काम के बारे में मुझे पता ही नहीं था, तुम से हमने कहा था ना, पर्चा यसे देने के लिए क्या हुआ, तुम मैंने दिये तो थे, पर्चा, कौन सा पर्चा, मुझे नहीं पता, अरे श्रद्धा, तुम एसे क्यों बोल रही हो, मैंने तुम्हे वो पर्चा दिया तो था, तुम तो ऐसे बंजियो जैसे तुम्हे कुछ पता ही नहीं है, चूर क्यों बोल रही हो सुन नहीं, Sonia. यह देखो, यह तो रहा. यह देखो. यह तुम्हे ने मुझे कभी नही दिया, Sonia. अरे, श्रद्दा, तुम्हे एसे क्यों बोजिया, यह तुम्हारे बैग से निकला है, देखो, मैंने तुम्हे दिया था. मैं और आर्ती दोनों आये थे ना, तुम्हें यह देने के लिए, आर्ती, बता इसको. बता इसको कि हम दोनों साथ में गए थे ना, यह परचा देने. अरे, बोल ना, आर्ती. आर्ती, बता ना, वर्ना वह मुझ पर ही जूटा इजाम लगा रही है. हाँ, हमने परची दी थी आपको साथ में. अब आपी चूट बोले लग गए है क्या? जटा बीटा, अगर तुमें काम नहीं करना था और अपने माईके ही रहना था, तो सच पता आदेती बीटा. ऐसे हमारे खांडान को चूटा मत कहूँ, बहुत तर्ट होता है हमें. गुआ जी, मैंने कभी किसी काम के लिए मना किया है. मैं तो सारा काम किना मन से करती हो, तो आज मैं ऐसा क्यों करूँगी? क्योंकि तुम्हें अपने माईके से बहुत प्यार है. अपनी मम्मी का बहाना बनाती हो बिमारी का ता कि तुमको कोई काम ही ना दे. और अब तो अभे भी तुम्हारी बातों में आ जाता है. मुझे तो लगता है कि तुम्हारी मम्मी की बनाई तिगड़ाम है कि तुम दोनों पहता हो! परस्टोनिया! कबरदार! अब एक शब अगा तुमने मेरी मा के बारे में कहा ना तो मुझे बुरा कोई नहीं होगा! चिलाओ मत! एक तो जूट पे जूट बोले जारी हो! हमारे घर में तुम अपनी आवाज उंची करने लगी हो! और इस घर में चिलाने का हक सिर्फ हमारा है! और जूटे इंसान पर हाथ उठाने का हक सिर्फ और जिर्फ हमारा है! लुमिर! यह क्या करने वाली थी आप? शर्दा को थपन माने वाली थी? बोलो ममी! ऐसी क्या नोबतागी कि आपको शर्दा को थपन मानना पड़ रहा है! अच्पट को शर्दाप शर्दाको शर्दाथ इसे क्या गलती होगे क्या आप उसको? आप यह क्या आप दोनों मम्मी जी से क्या पूछ रहे हैं ऐसी कोई बात नहीं है वो क्या है ना कि हमारे जो पलोसी है ना उनके लगल बहुत बड़ा जग्रा हो गया था बहुत शोद भी हुआ था तो वही मम्मी जी मुझे बता रही थी कि कैसे जग्रा फुरू हुआ हाँ हम वही बता रहे थी कि कैसे वो काज़ता भी है ना चौप्टे परोस में रहती है तो घर छोड़के वो ना अपनी बहु से बहुत गुसा अगई थी बहु बात ही नहीं मा पट-पट हो गया कि वो चिलाई और फिर उनका हाथ उठ गया तो यही बात हम बस बता रहे थे हां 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 हम सब मिलकर यही तो यहां खड़े रहकर देख रहे थे यह हमारी तनु भापी भी ना इतनी अच्छी आक्टिंग करती है पूरी बात नातिया रुपांतर करके हम स और यह श्रद्धा उसे भी ना बहुत बुरा लग रहा था बहु के लिए बिचारी तनु भावी यह श्वी जी आई है हम अपनी कप शप में ना इनने चाय पानी पूछना ही भूल गए हां हां हम तो भूली गए श्रद्धा बेटा तुम ना वम्मी के साथ अराम से बैट अपने पेटा फिकर काय कर रही हो अरे हां तार हमारे चल रहना तब तक हम बना सकते हैं जाओ जाओ पैठो और आराम से बैट हम ले के आता है चलिए रिगए रिष्वी जी आप आराम से बैचि इम नाश्टा लिए कर आते हैं हम पैच्छा बैच्छो अपनी मुदी के खुश्रो, आइए आप बैठिए ना, वो मुझे भी काम के सिल्सिले में एक कॉल करनी है, शर्दा, तुम अपनी मम्मी के साथ आराम से बैठो, मैं आ रहा हूँ, आइए ना मम्मी, बैठते हैं, आइए ना, पर जो है, मम्मी वो है, पर दीदों तो बोरी नहीं है ना, दीदों तो बहुत अच्छी है, तो यह लोग उन्हें क्यों अक्राणी बना के रखते ना, शर्दा, तुम हमारी कज़ने, सच सच बता, तुम यह ठीक होना, वाल राज हम ठीक कर देते हैं और जब अपना बेटा ही हांथ से निकल गया है तो हम कर भी क्या सकते हैं भापी हम अपका तू बहुत अछे से समझ सब्छदे लेकिन हम बड़े हैं है से हाथ उडान तू नहीं देता हम पे हम तो जो भी करते हैं वो गलत ही लगता है मुझे आज तो ना श्रदा की किसमत अच्छी थी, यह उमारे गुस्से से बजगी हाँ भापी, आप हमारी एक बात मानी अपने गुस्से पर काबू रखना सीखिए और ना कही ऐसा नहो कि श्रदा सारी बाते जाकर अपने माईकी में बताने लगे अरे मम्मी, कुछ बताने लाइक होगा, तब तो बताऊंगी ना मैं बिल्कुल ठीक हूँ यहाँ पर तुम्हें पता है ना तुम अपने मम्मी बापा से कोई भी बात पेच जग कह सकती हो अकर तुम्हे कोई भी तक्रीफ हो ना दूगा, हमें बताना बिता मम्मी, अभे के रहते मुझे इस घर में कोई तक्लीक मुझे है वो मेरा बहुत ध्यान दरते हैं, बहुत अच्छे दे समझते हैं मुझे अब रही बात कीर्टी के आए बिन के तमाशे की तो उसे सिर्फ मैं नहीं, पुरा परिवार परेशान है देखो बिता, तुम्हे कोई भी दुख हो तो और में बताओ की ना देखो, कीर्टी की परिशानियों मैं सेहन कर सकती हूँ वो तो सुरू से ऐसी थी, लेकिन अगर मुझे परताचा लगी तुम दुखी हो, तुम्हें बर्दाश्ती कर पाओगी शथा कीर्टी को तु बर्दाश्त कर लिया नेना भाभी ने, मगर शथा वो बहुते अलग है शांत जरूर है, मगर बहुते स्यादा तेज है उसे काबू में गरने के लिए हमें कोछ और ही सोचना होगा बिसे भाभी, कीर्टी का इस घर से जाना हम सब के लिए बहुते फाइदे बंच सापित हुआ मगर अगर शथा इस घर से गई, तो भारी मुक्सान होगा इस साड़ी को न, तुम संभाल कर साफ करना ये साड़ी ना हमें अपनी जान से भी जादा प्यारी है तो अगर इसमें एक भी दाग लग गया, तो हमारा दिल बिलको तूच जाएगा आप तक्रम अपीजे ममी जी, मैं इस साड़ी को इतनी ही प्यार से तयार करोगी, जितना आप इसे हर साल करती है तुम्हारे इस प्यार के न, ताक तो मैं लगाँगी शुन्ता तुम्हें इस खर में साड़ा दिल तक पितनी ही दुगी मैं किस्मत से टकराती, उलजी लकीरों को सुलजहाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाएए शिमारू उमंग झाल